भाई की है ना ज़रूर से Amul Cheese बनाने की Factory होगी भाई। इतना cheese ब्रेड पकौड़े में कौन डालता है भाई, ये क्यों डालते हैं भाई, इसका राज यही जानते हैं, क्योंकि ये है भाई खिलाने और खाने में एकदम महाराजा जैसे दिलदार आदमी हैं, जो कि Cheese इतना भर भर के डालते हैं कि मज़ा ही आ जाए और स्वाद ऐसा कि भाई आप उंगलियां तक चाट जाओगे वैसा। तो भाई ये हो रही है उसकी चीज़ ब्रेड पकौड़े की मेकिंग, जिसमें आलू का मसाला लगाया जा रहा है उसमें, और कुछ इनके सीक्रेट मसाले भी अंदर डाले जाते हैं जिससे और बढ़िया स्वाद आता है। तो इस पे मसाला लगाने के बाद पे इसमें डाला जाएगा इनका स्पेशल जो चाट का मसाला रहता है, वो भी होममेड ही रहता है। जितने भी ये इंग्रेडिएंट यूज़ करते हैं ज़्यादातर होममेड वाले ही यूज़ करते हैं। एक सिर्फ अमूल का Cheese ये बाहर का यूज़ करते हैं भाई। ये देखिए कितना Cheese डाल रहे हैं, पूरी बारिश कर दे रहे हैं। एक ब्रेड पकोड़े में दो Cheese क्यूब एक साथ में जा रही है, उसको कट करने के बाद में एक एक में डिवाइड हो जाएगी। तो भाई देखिए कितना ही Cheese डाल रहे हैं भाई, आप देख सकते हो, मैं कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूँ, आपके सामने कितना ही Cheese डाला जा रहा है भाई, भर भर के Cheese डाला जा रहा है और एकदम जैसे नदियाँ सी बहा दी है। और उसके बाद में Cheese डालने के बाद में उसके बाद में दूसरी स्लाइस पे Butter लगाया जा रहा है, वो भी अमूल का। और ये देखिए भाई उसमें भी कोई कंजूसाई नहीं है, एकदम भर भर के उसको भी बढ़िया से लगा दिया। और उसके बाद में वो जो अमूल लगाया गया है Butter, उसको अप्लाई करेंगे ब्रेड के ऊपर और बढ़िया से उसको कवर करने के बाद दो से पाँच मिनट बाद में उसको कट कर लिया जाएगा ताकि जो Cheese है वो सेट हो जाए। और भाई जब ये खुलेगा ना तो नदियाँ बह जाने वाली हैं, क्योंकि Cheese जब मेल्ट हो जाएगा ना बहुत ही बढ़िया। और ये रहने वाला है ब्रेड पकौड़े का, ये रहने वाला है ब्रेड पकौड़े का बैटर बढ़िया वाला, जिससे जो bread pakora है और क्रिस्पी और बढ़िया हो जाए भाई। जो टेस्ट आने वाला है ना भाई, आप उसको इमेजिन नहीं कर सकते हो। और इसको पकाने में कम से कम 20 मिनट लगे थे भाई, इतना क्रिस्पी और करारा बनाया गया है इसको। जब ये अंदर से Cheese इसका अंदर मेल्ट हुआ होगा ना भाई, वो भी सोच रहा होगा कि भाई कब बाहर जाऊं और किसके मुंह पे लगूं। तो वैसा ही कुछ मेरे मुंह में भी था कि मैं कब खाने को मिले भाई। भाई ये तो वेट करवाते ही जा रहे थे। उसके बाद में इन्होंने मिर्ची की मेकिंग चालू कर दी। तो ये भी इनकी बेसन वाली एकदम क्रिस्पी मिर्ची रहती है, जो कि चीज़ ब्रेड पकौड़े के साथ में सर्व की जाती है। और इसका भी स्वाद डबल हो जाता है, क्योंकि साथ में आपके हो cheese bread pakora और उसके साथ में भी मिर्ची, तो मज़ा आ जाए। और देखिए भाई कट कर रहे थे ना, मुझे लग रहा था ये चीज़ ब्रेड पकौड़े का कत्ल कर रहे हैं, क्योंकि उसमें से इतना Cheese, जो लिक्विड चीज़ चीज़ मेल्ट हो गया था ना, वो बाहर आ रहा था भाई, वो एकदम रो के जैसे बाहर निकलता है ना वैसे आ रहा था। और उसके साथ में ये देते हैं तीन तरह की चटनी। भाई कितना ही मिलेगा, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है अपनी आंखों पे कि इतना कुछ दे रहे थे। तीन तरह की चटनी, उसके साथ में भी मिर्ची मिल रही थी, यानी चार तरह की चटनी और उसके साथ में cheese bread pakora. भाई क्या ही मज़े थे। तो भाई इतनी देर अपने से कहाँ रहने वाला था, तो भाई हमने भी बोल दिया हमें एक नहीं दो चाहिए, और दो चीज़ ब्रेड पकौड़े हमने लगवा लिए थे। और उसके साथ में मिली थी इनकी क्रिस्पी मिर्ची और तीन तरह की चटनी। भाई खाने के लिए तो मुंह में से पानी गिर ही रहा था, तब तक तो भैया ने हाथ में प्लेट थमा दी और फिर जो होना था वो हो गया और ब्रेड पकौड़े का स्वाद हमने चख लिया भाई। ऐसा cheese bread pakora आज तक मैंने कभी ना खाया था ना सोचा था। तो अगर आपको भी ट्राई करना है तो यहाँ पे जाइए और ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा। नए हैं तो फॉलो करो।